नमस्कार दोस्तों, C S C V L E help में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको सी एस सी से आई एक ज़रूरी अपडेट के बारे में, जो कि है C S C I D deactivation के ऊपर। और ये शुरू हो रहा है अठारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से। और जितने भी गैर लेन देन वाले वी एल ई हैं, जो भी C S C V L E हैं, जो Digital Seva Portal पे यानी सी एस सी पे एक्टिव नहीं है, यानी ट्रांजेक्शन नहीं करते हैं, उन सारे C S C V L E की I D जो है डीएक्टिवेट होने जा रही है। कब से? अठारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से। तो चलिए देख लेते हैं क्या है पूरा नोटिफिकेशन, क्या है पूरी डिटेल्स। तो उससे पहले बता दो, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो वीडियो लाऊं उनका नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तो अब चलिए सीधे चलते हैं अपने डीजी मेल पे। यहाँ पे मुझे छः बज के फोर्टी थ्री मिनट पे यानी तिरालीस मिनट पे एक मेल आया हुआ है, जहाँ पे लिखा गया है dear V L E, we are going to deactivate all non transaction V L E from C S C Connect and C S C Associate application. तो जितने भी नॉन ट्रांजैक्शन वीएलईज हैं उनको सी एस सी कनेक्ट और सी एस सी एप्लीकेशन, जो भी सी एस सी रिलेटेड जहाँ पे भी सी एस सी से लॉगिन कर पाते हैं आप, उन सब से उनके आईडी को जो है हटा दिया जाएगा, यानी डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। Most of C S C V L E working in P M G Disha are not doing any transaction on Digital Seva portal. ठीक है, तो जो भी पीएमजी दिशा पे वीएलई काम करते हैं वो सारे मैक्सिमम वीएलई जो है Digital Seva Portal पे एक्टिव नहीं है, यानी ट्रांजेक्शन नहीं करते हैं। तो therefore all P M G Disha V L E be informed that if they do not get activate activated and do transaction within seven days will be deactivated and delete their account permanently. The account of such user will be de- uh, deleted on eighteenth April two thousand nineteen. तो यहाँ पे अठारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से उन्नीस के पहले तक अगर आपने Digital Seva Portal पे कोई ट्रांजेक्शन नहीं किया है, आप अगर, अगर आप एक्टिव नहीं है तो आपकी आईडी जो है डिलीट कर दी जाएगी या डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे ये अठारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस ये डेट हो सकता है कि इन फ्यूचर में आगे बढ़े, लेकिन अभी इसका कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन ये तो पक्का है कि आईडी जो है डिलीट होने वाली है। ठीक है, तो अब इससे बचने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको सिंपल Digital Seva Portal पे एक ट्रांजेक्शन कर लेना। आप मोबाइल रिचार्ज कर लीजिए, पैन कार्ड कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, एक ट्रांजेक्शन कम से कम एक मंथ पे कर ही लीजिए आप। ठीक है, तो क्या है कि आपकी आईडी जो है सही सलामत रहेगी और सुरक्षित रहेगी। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा update C S C deactivation के ऊपर। आशा करता हूँ ये अपडेट आपको अच्छा लगा, पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have a nice day. जय हिंद, जय भारत।